Hi everyone, this is Siddhi, welcome to Blackfire news. इस वीडियो में हम National Herald Case के बारे में जानने वाले हैं। आप सभी ने टीवी पे इस टॉपिक पर न्यूज़ देखी होगी, तो चलिए इस टॉपिक को डिटेल में समझते हैं। आज़ादी से पहले साल 1937 में पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ लगभग 5000 फ्रीडम फाइटर्स ने मिलकर National Herald नाम से News Paper पब्लिश करना शुरू किया। नेहरू जी के लिए National Herald अपने आज़ादी से रिलेटेड विचार लोगों तक पहुंचाने के लिए एक जरिया बन चुका था। अखबार को चलाने के लिए उन फ्रीडम फाइटर्स ने मिलकर एक कंपनी बनाई जिसका नाम है associates journals limited AJL। National Herald newspapers के सारे रिसोर्सेज, सैलरीज और फाइनेंशियल एक्टिविटीज AJL मैनेज करती थी। AJL के National Herald के अलावा और भी दो अखबार थे, जैसे कि नवजीवन और कौमी, लेकिन इनमें से सबसे ज़्यादा पॉपुलर था National Herald. अंग्रेज़ों के खिलाफ होने के कारण ब्रिटिशर्स ने 1942 में इसको बैन किया था। फिर आगे चल के 2-3 सालों में फिर से चालू कर दिया गया। आज़ादी के बाद इस News Paper में फ्रीडम फाइटर्स के विचार धीरे धीरे कम होने लगे, क्योंकि इंडिया इंडिपेंडेंट हो चुका था। अब ये News Paper Congress का एजेंडा लोगों तक पहुंचाने का काम करने लगा था। ये अखबार Congress का माउथपीस बन चुका था। इसी कारण से National Herald के प्रॉफिट्स धीरे धीरे लॉस में कन्वर्ट होने लगे। नेहरू जी को इस अखबार से एक खास लगाव थी। वो नहीं चाहते थे कि ये कंपनी घाटे के कारण बंद करनी पड़े या फिर बेचनी पड़े। उन्होंने इसे बचाने के लिए काफ़ी कोशिशें की। आगे चल के और भी ज़्यादा News Paper लॉन्च होने लगे। मार्केट में कंपटीशन बढ़ चुकी थी। इसी के चलते National Herald के लॉसेस और भी ज़्यादा बढ़ने लगे। आगे जाके 2008 में National Herald को बंद करना पड़ा। 2008 में National Herald News Paper बंद होने से पहले AJL को ऑल ओवर इंडिया में अपने ऑफिसेस ओपन करने के लिए सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से कई सारी प्रॉपर्टीज मिली हुई थी। मुंबई, दिल्ली, इंदौर, पटना और लखनऊ जैसी कई सारी मेजर सिटीज़ में ये प्रॉपर्टीज़ है। अब जो controversy हुई है उनकी जड़ ये प्रॉपर्टीज़ ही है। गवर्नमेंट से ये जो ज़मीन मिलती थी उनमें से कुछ लीज होल्ड पर है तो कुछ फ्री होल्ड प्रॉपर्टीज़ है। तो सबसे पहले देख लेते हैं इन दोनों प्रॉपर्टीज़ में डिफरेंस क्या है। लीज होल्ड प्रॉपर्टीज़, इन प्रॉपर्टीज़ का मालिकाना हक कंपनी के पास नहीं होता, बल्कि ओनरशिप गवर्नमेंट के पास होती है। ये कुछ लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए कंपनी यूज़ कर सकती है। इस पीरियड में कंपनी उस प्रॉपर्टी को बेच भी नहीं सकती। फ्री होल्ड प्रॉपर्टीज़, इन प्रॉपर्टीज़ का कंप्लीट अधिकार कंपनी के पास होता है। आप चाहे तो इसको बेच भी सकते हो। 2008 में जब National Herald News Paper बंद हुआ तब AJL का जो मेन ऑब्जेक्टिव हुआ करता था, मतलब न्यूज़ एजेंसी का, वो तो बंद हो गया, बट कंपनी के पास अब भी कई सारी प्रॉपर्टीज़ थी। तो AJL कंपनी ने न्यूज़ एजेंसी से चेंज होकर प्रॉपर्टी रेंट पर देना शुरू कर दिया। इन प्रॉपर्टीज़ को मॉल्स, शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस या कमर्शियल कंपनीज को रेंट पर देना शुरू किया। AJL के पास अराउंड 2000 करोड़ की प्रॉपर्टी है। कुछ रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग तो AJL के प्रॉपर्टीज़ की टोटल वैल्यू 6000 करोड़ से भी ज़्यादा है।
2010 आते आते AJL के 5000 शेयर होल्डर्स में से सिर्फ एक हज़ार सत्तावन शेयर होल्डर्स बचे हुए थे। इनमें से Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी के पास 33% ओनरशिप है। थोड़ी ओनरशिप Congress के कुछ और लीडर्स के पास भी है। कुछ रिपोर्ट्स में अमिताभ बच्चन का नाम भी शेयर होल्डर्स की लिस्ट में है। सो बेसिकली AJL की ओनरशिप Congress पार्टी के पास है। इसी के साथ Congress ने AJL को 90 करोड़ के आसपास लोन दे रखा है। टेक्निकली AJL के पास लोन चुकाने के लिए दो ऑप्शंस हैं। एक तो 90 करोड़ का जो लोन लिया गया था वो AJL वापस Congress को देकर लोन खत्म कर सकती है, या फिर अपनी प्रॉपर्टी में से 90 करोड़ का इक्विवेलेंट हिस्सा Congress को देकर भी लोन खत्म किया जा सकता है। लेकिन Congress ने एक अलग ही तरीका अपनाया। Congress ने नवंबर 2010 में Young Indian Limited नाम से एक नॉन प्रॉफिट कंपनी खोली, जिसकी 76% ओनरशिप Sonia Gandhi और Rahul Gandhi के पास है। बची हुई ओनरशिप Congress के ही कुछ और लीडर्स के पास है। अब Congress, AJL और यंग इंडिया इन तीनों पार्टीज के बीच कुछ ऐसे ट्रांजैक्शंस होते हैं जो एक्चुअली कंट्रोवर्शियल है। AJL से Congress को 90 करोड़ आने थे, but instead of that Congress ने यंग इंडिया से 50 लाख लिए और AJL की पूरी ओनरशिप यंग इंडिया के नाम कर दी। इसका मतलब AJL के अराउंड 6000 करोड़ की प्रॉपर्टी भी अब यंग इंडिया की हो गई। सो बेसिकली यंग इंडिया ने Congress को सिर्फ 50 लाख देकर उसके बदले में 6000 करोड़ की एसेट वैल्यू वाली कंपनी ले ली। ये सारे ट्रांजैक्शंस काफी समय तक अननोटिस थे। फिर 2012 में Subramanian Swamy ने इन ट्रांजैक्शंस को लेकर कोर्ट में केस कर दी। Now let's see Swami ji ने Congress पर एग्जैक्टली क्या आरोप किए। यंग इंडिया के डायरेक्टर्स, Congress पार्टी और AJL के मेजर शेयर होल्डर्स सब सेम सेट ऑफ पीपल है। मतलब Congress के ही कुछ लीडर्स मिलकर तीनों एंटिटीज के बीच में इलीगली पैसा घुमा रहे थे ताकि 6000 करोड़ की प्रॉपर्टी अपने नाम कर सके। जो लोन AJL अपनी प्रॉपर्टीज का एक छोटा सा हिस्सा बेचकर खत्म कर सकती थी, उसकी बजाय AJL ने अपने सारे शेयर्स यंग इंडिया के नाम क्यों कर दिए? Congress एक पॉलिटिकल पार्टी होकर किसी भी कंपनी को कमर्शियल पर्पस के लिए लोन दे ही नहीं सकती। फिर भी Congress ने लोन दे दिया, विच इज इलीगल. AJL में Congress लीडर्स के अलावा कई सारे फ्रीडम फाइटर्स भी शेयर होल्डर्स थे, जिनको इन ट्रांजैक्शंस के बारे में पता तक नहीं था। यंग इंडिया में जब Congress को 50 लाख देकर AJL की ओनरशिप ले ली थी, तब यंग इंडिया के पास ये पैसे थे ही नहीं। एक्चुअली यंग इंडिया ने डॉटेक्स मर्चेंडाइज प्राइवेट लिमिटेड से 1 करोड़ का लोन लेकर Congress को 50 लाख दिए। ये लोन भी गलत तरीके से लिया गया था। इसको फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट ने सस्पिशियस बताया। इनफैक्ट डॉटेक्स कंपनी एग्जिस्ट ही नहीं करती। ये बस एक थ्री बी एच के फ्लैट है जिस पे डॉटेक्स की होर्डिंग लगी हुई है।
ये केस कोर्ट में चल ही रहा था कि दो और पार्टीज भी इसमें एक्टिवली इन्वॉल्व हो गई। फर्स्टली ED. ED इस पूरे केस में Money Laundering का एंगल बता के इन्वॉल्व हो रहा है। रिसेंटली ED ने हेराल्ड हाउस के साथ साथ और 11 लोकेशंस पर रेड मारी है। इसके अगेंस्ट Congress ने बीजेपी गवर्नमेंट को ही ये बोलकर निशाना बनाया कि बीजेपी ED का दुरुपयोग कर रही है। इसी बात को लेकर Congress के कार्यकर्ता गवर्नमेंट के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। Secondly, income tax department. According to income tax department 2012 में जो इनकम राहुल और Sonia Gandhi ने बताई थी वो AJL के टेक ओवर के बाद वाली इनकम के साथ मैच ही नहीं करती। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को तो ये भी डाउट है कि जो 90 करोड़ का लोन Congress ने AJL को दिया था वो सही में लोन दिया था कि AJL की प्रॉपर्टी अपने नाम करवाने के लिए गांधी परिवार की कोई ट्रिक थी। अकॉर्डिंग टू Congress ये सारे ट्रांजैक्शंस Congress टू Congress हुए हैं। इसमें Sonia Gandhi और Rahul Gandhi के अकाउंट में एक पैसा भी ट्रांसफर नहीं हुआ है। यंग इंडिया एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होने के कारण उसका जो भी प्रॉफिट है वो उसके शेयर होल्डर्स यूज नहीं कर पाएंगे। ये सारा प्रॉफिट यंग इंडिया में ही फिर से यूज किया जाएगा। सो दोस्तों, ये एक न्यूज़ इन ट्रांजिशन है। सो फ्यूचर में इस न्यूज़ के सारे अपडेट्स हम आपको देते रहेंगे। न्यूज़ अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अगर आप किसी और विषय पर डिटेल जानकारी चाहते हैं तो please let us know in comment section. Thank you.